दोस्तों अगर आपके laptop PC या फिर computer में आपका laptop PC या फिर computer जो है automatic shutdown हो रहा है तो उसको आप कैसे ठेक कर सकतो इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों यहां पर एक search का button है search के button पे क्लिक करना है सबसे पहले दोस्तों आपको यहां पर डिभाइस मेनेजर सबसे और क्लिक करना है तो कही पर क्या होता है कि यहां पर जो है आपका जो डिजन ड्राइबर है माथरबाह ऐका जो ग्राफिक्स का का ड्राइवर ए डिस्प्ले का ड्राइवर है इसके लिए आपका लैपट आपका कई वर सक डाउन हो जाता है ऊट्रोमेटर्टिक लीए तो इसके प्रव्लम के लिए यह है या अगर इससे नहीं थीक होता है तो दूसरा solution में बताऊंगा अगर यहां से नहीं हो रहा है तो search for update ट्राइबर्स विंडोस update पर क्लिक करना है और यहां से अगर कोई भी update दे रहा है तो मेरा completely up to date है अगर कोई update आपको यहां से मिल रहा है तो यहां सब को update कर लेना है दूसरा process ही है दोस्तों आपको क्या करना है आपको simply यहां पर search क्लिक करना है और यहां पर search करना आपको यहां से ओपन करना है एडित आपको यहां से ओपन करना है तो यहां से आपको अगर automatically shutdown हो जा रहे तो आप कर सकते हो यहां से नेवर करना है और यहां से शेप जिंड इस पर क्लिक करना है और फिरसे आपको यहांपर change plan setting पर क्लिक करना है और change advanced power setting इस पर क्लिक करना है और यहां से आप देख सकते हो तोड़ा से नीचे आना जाना है यहां से दूस्तों आपको process power management पे click करना है और यहां से आपको maximum process state पे इसको रखना है ठीक है और यहां से आप देख सकते हो on battery 70% plugin 70% तो यहां से आपको इसको 100% कर देना है अब आपका problem solve नहीं हो रहा है तो simply search option पे click the route travel suit setting open कर लेना है इसके अंदर other troubleshooter पे जाना है इसके बाद आपको यहां पर power option मिलेगा आपको यहां से इसको run करना है अब देख सकते हो दोस्तों जो problem हुआ है fixed हो चुका है अभी